Kailasa कहाँ है? Nithyananda कहाँ है? क्या उसका देश सच में है या काल्पनिक है? ऐसे कुछ सवाल हैं जो एक बार फिर जाग उठे हैं। कुछ दिन पहले Nithyananda ने अपने देश के प्रतिनिधियों को यूएन भेजा था। उसी में से एक प्रतिनिधि थी विजय प्रिया। विजय प्रिया ने यूएन में भारत के खिलाफ जमकर हमला बोला और खुद को यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ कैलासा का परमानेंट प्रतिनिधि बताया, जो सिर्फ जुबानी और मीडिया रिपोर्ट्स में ही मौजूद है। अब यहाँ पे सवाल यह है कि अगर कैलासा कोई देश नहीं है तो विजय प्रिया यूएन में उसकी प्रतिनिधि कैसे हैं? इन सभी बातों का आज हम पता लगाएंगे। उससे पहले ये जान लेते हैं कि विजय प्रिया है कौन। विजय प्रिया का पूरा नाम मां विजय प्रिया Nithyananda है। सोशल मीडिया प्रोफाइल के मुताबिक विजय प्रिया ने साल 2014 में कनाडा के मैनिटोबा विश्वविद्यालय से माइक्रोबायोलॉजी सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन किया था। वह अंग्रेजी, फ्रेंच, क्रियोल भाषाएं जानती हैं। कॉलेज में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जा चुका है उनको। 2013 और 2014 में उन्हें इंटरनेशनल ग्रेजुएशन स्टूडेंट स्कॉलरशिप भी मिली थी। अब जान लेते हैं कि क्या सच में वो यूएन में कैलासा की प्रतिनिधि हैं। दरअसल संयुक्त राष्ट्र की एक समिति है जिसे आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की समिति यानी CESCR कहा जाता है। यह 18 स्वतंत्र विशेषज्ञों का निकाय है जो आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों को लेकर जो यूएन के इम्प्लीमेंटेशन की निगरानी करती है। इसकी बैठक साल में 2 बार होती है और यूएन के नियमों के अनुसार मानवाधिकार के मुद्दे को लेकर इस बैठक में कोई भी संस्था या फिर कोई भी व्यक्ति आकर अपनी बात रख सकता है। अब बताया ये जा रहा है कि इसी बात का फायदा उठाकर रेप केस के भगौड़े Nithyananda ने विजय प्रिया को यूएन भेजा भारत पे हमला बोलने के लिए। अब जान लेते हैं कि क्या कैलासा एक देश है? अगर देश नहीं है तो क्या है और अगर है तो कैसे है? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Nithyananda का देश साउथ अफ्रीकाई देश इक्वाडोर के तट के पास मौजूद है। बीबीसी के अनुसार उसने वहीं पे एक आइलैंड खरीदा था जिसे अब वो देश बुलाता है, लेकिन आज तक इस देश की एक भी तस्वीर सामने नहीं आई। कैलासा की वेबसाइट के अनुसार इसकी नींव कनाडा और अमेरिका के हिंदू आदि शैव समुदाय ने रखी है। इसे सभी हिंदुओं, चाहे वो किसी भी जाति, श्रेणी, धर्म या जेंडर के हों, उनके लिए सुरक्षित स्थान बताया गया है। उसमें यह भी दावा किया गया है कि किसी भी धर्म के लोग, किसी भी जाति के लोग यहाँ पे शांतिपूर्व रहते हैं और अपनी आध्यात्मिक कला और संस्कृति को निर्भय होकर प्रस्तुत और प्रदर्शित कर सकते हैं। इतना ही नहीं, Nithyananda के फॉलोअर सोशल मीडिया पर मौजूद हैं और अपने देश में हो रहे विकास कार्यों के पोस्ट और तस्वीरें सोशल मीडिया पर साझा करते हैं। प्रतिनिधि कैलासा के बारे में लगातार कुछ न कुछ लिखते रहते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, वो अपने देश के बारे में दुनिया भर के डिप्लोमेट से चर्चा करते हुए फोटो और वीडियो भी सोशल मीडिया पे शेयर करते हैं। लेकिन अब इन सब का कोई फायदा नहीं रह चुका है। आपको बता दें कि यूएन ने अभी तक कैलासा को पहचान नहीं दी है, यानी देश नहीं माना है। 1933 के मोंटेवीडियो कन्वेंशन के अनुसार किसी क्षेत्र को देश कहे जाने के लिए जरूरी है कि उसके पास अस्थायी आबादी, एक सरकार और अन्य देशों के साथ संबंध रखने की क्षमता हो, और ये चीजें नहीं है कैलासा के पास। इसी कारण यूएन ने उसे देश अभी तक नहीं माना है। अब ये तो पक्का है कि कैलासा एक देश नहीं है, लेकिन देश नहीं है तो आखिर क्या है? ऐसा बताया जाता है कि कैलासा एक माइक्रोनेशन है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के मुताबिक माइक्रोनेशन वो सेल्फ स्टाइल संस्थाएं हैं, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंट स्टेट है जो दावा करती है कि वो खुद का देखरेख करती है, उनके पास एक गवर्नमेंट है, लेकिन इनको कोई बाहरी देश मान्यता नहीं देता है। इंडिपेंडेंट के मुताबिक साल 2019 में दुनिया भर में कुल 80 माइक्रोनेशंस थे।
आखिर में बात यही है कि कैलासा एक माइक्रोनेशन है जिसे कोई भी देश नहीं मानता है। इन सब के बाद अगर आप इस देश की नागरिकता लेना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं ई नागरिकता के लिए, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट ऑफ कैलासा ने कुछ दिन पहले एक पोस्ट शेयर किया था ई नागरिकता को लेके। उसमें उसने बोला था कि हमारे देश में झंडा, संविधान, इकोनॉमिक सिस्टम, पासपोर्ट और राष्ट्रीय प्रतीक भी है। कैलासा की वेबसाइट के मुताबिक इसके पास हर दूसरे देश की तरह ट्रेजरी, कॉमर्स, संप्रभु, आवास, मानव सेवा जैसे विभिन्न विभाग हैं। कैलासा का दावा है कि अंतर्राष्ट्रीय हिंदू प्रवासियों के लिए घर प्रोवाइड करता है कैलासा। अब यहाँ पे सबसे जरूरी सवाल यह है कि आखिर Nithyananda हैं कहाँ पे। कुछ रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि Nithyananda कैलासा में ही है और वो अपने पास सभी आइलैंड्स को खरीदने में लगा हुआ है। लेकिन बीबीसी का ये भी कहना है कि वो वहां पे मौजूद नहीं है, क्योंकि अफ्रीकाई देश इक्वाडोर जिसके पास कैलासा का आइलैंड मौजूद है, उनका कहना है कि वहां पे Nithyananda नहीं रहता। वहीं अगर आप कैलासा के ट्विटर हैंडल और सोशल मीडिया पोस्ट को देखिएगा तो उस पर लोकेशन लॉस एंजलिस की भी डाली जाती है। लेकिन ये भी बताया जाता है कि उन लोकेशंस को डाइवर्ट भी किया जाता है और अलग अलग गलत गलत लोकेशंस डाला जाता है ताकि एग्जैक्ट लोकेशन का पता ना लग सके। कुल मिला के देखें तो Nithyananda के लोकेशन का भी जानकारी किसी को नहीं है, लेकिन बताया जाता है कि आने वाले वक्त में उसका पता लगा लिया जाएगा। आपको बता दें कि रेप और अपहरण का आरोपी Nithyananda 2019 में भारत से फरार हो गया था और फिर एक साल बाद सामने आया और उसने अपने देश के बारे में बताया। Nithyananda ने बताया कि उसने अपना देश बना लिया है जिसका नाम यूनाइटेड स्टेट ऑफ कैलासा है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.